नमस्कार, मैं हूं मनीष, आप देख रहे हैं The News9x. The News9x में आप सभी का स्वागत है। पूरे बिहार में एक चीज ट्रेंड कर रहा है सोशल मीडिया से लेकर अन्य जगह पर, हैशटैग रिलीज पप्पू यादव। आखिर ऐसा क्यों, जानते हैं इस वीडियो में। बिहार में जन अधिकार पार्टी के प्रमुख और पूर्व सांसद पप्पू यादव की 32 साल पुराने मामले में गिरफ्तारी के बाद सीएम नीतीश कुमार की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। पप्पू यादव के समर्थक तो सड़कों पर उतरे हुए ही हैं, यहां तक कि नीतीश कुमार के सहयोगी दल भी पप्पू यादव पर हुई इस कार्रवाई की आलोचना कर रहे हैं। आपको बता दें कि पप्पू यादव को 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। इसके लिए मंगलवार 11 मई की आधी रात को मधेपुरा सिविल कोर्ट खुला। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूर्व सांसद की पेशी हुई। सुनवाई के दौरान पप्पू यादव ने कोर्ट के सामने अपनी बीमारी का हवाला दिया, लेकिन न्यायिक दंडाधिकारी सुरभि श्रीवास्तव ने उन्हें न्यायिक हिरासत में बीरपुर सुपौल जेल भेजने का आदेश दिया। साथ ही कहा कि उन्हें जेल में बेहतर इलाज की व्यवस्था की जाए। बता दें कि रात में करीब 12 बजे अधिकारी पूर्व सांसद को लेकर बीरपुर जेल लेकर गए। इससे पूर्व जाप के कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया। पुलिस जब पप्पू यादव को गांधी मैदान थाने से मधेपुरा ले जा रही थी, भीड़ ने पुलिस के काफिले को रोक लिया। एनएच 19 पर बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता रोड पर लेट गए। बड़ी मुश्किल से पुलिस ने उन्हें हटाया। इससे पूर्व मधेपुरा में पप्पू यादव ने मीडिया से बातचीत करते हुए आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर गहरी साजिश के तहत जेल भेजा जा रहा है, जबकि मैंने डेढ़ महीने से नीतीश कुमार की मदद की है। मैं नीतीश कुमार से पूछना चाहता हूं कि आखिर जो मामला हाई कोर्ट में लंबित है उसमें कोरोना काल में गिरफ्तारी क्यों जरूरी है। कोर्ट के आदेश पर बीरपुर जेल भेजे जाने के बाद पप्पू यादव को जरूरी सुविधाएं नहीं दी जा रही है। इसके खिलाफ उन्होंने भूख हड़ताल शुरू कर दी है। अब हम आपको गिरफ्तारी की पूरी वजह बता देते हैं। पप्पू यादव को 11 मई की सुबह पटना पुलिस ने गिरफ्तार किया था। वजह पटना में मेडिकल कॉलेज के कोविड वार्ड में बिना इजाजत जाने की बात बताई गई। इसके कुछ घंटों के बाद पुलिस अफसरों ने बताया कि पप्पू यादव पर मधेपुरा में अपहरण और हत्या के 32 साल पुराने एक मामले में वारंट था। मधेपुरा पुलिस ने पटना पुलिस से संपर्क किया था। देर शाम मधेपुरा पुलिस एक डीएसपी के नेतृत्व में पटना पहुंची और पप्पू यादव को साथ लेकर चली गई। मधेपुरा के उदा किशनगंज के कुमारखंड थाने में उन्नीस सौ नवासी में यह मामला दर्ज हुआ था। इसमें पप्पू यादव अभियुक्त थे। उन्हें बेल मिली थी, लेकिन यह बेल टूट गई। इसके बाद 22 मार्च 2021 को कोर्ट ने वारंट जारी किया।
अब हम आपको बता दें कि पप्पू यादव की पत्नी और उनके बेटे ने इस मामले पर क्या बोला है। पप्पू यादव की पत्नी और कांग्रेस की पूर्व सांसद रंजीत रंजन ने कहा कि इस गिरफ्तारी को लेकर बिहार की नीतीश सरकार को चेतावनी दी है और कहा कि अगर उनके पति को कुछ हुआ जिसकी आशंका है तो नीतीश जी आपके लिए और बिहार की एनडीए सरकार के लिए बहुत ठीक नहीं होगा। पप्पू जी के साथ कोई बड़ा षड्यंत्र हो रहा है। वहीं पप्पू यादव के बेटे सार्थक ने कहा कि जितनी हिम्मत मेरे पिता को थाने में रखने और गिरफ्तार करने में दिखाई है, नीतीश कुमार जी पिछले कुछ घंटों में काश उतना जोर अस्पताल के निगरानी में लगाया होता तो मेरे पापा को घर से बाहर नहीं निकलना पड़ता। बिहार को मेरे पिता की ज़रूरत है, राजनीतिक दुश्मनों की नहीं। वहीं राजद ने इस पूरे मसले पर कहा कि पप्पू यादव की अभी गिरफ्तारी कर अच्छा नहीं किया गया। फिलहाल इस खबर में इतना है। बिहार सहित देश और दुनिया के खबरों के लिए जुड़े रहने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप हमारा यह वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक करें। अगर आप हमारा यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा YouTube channel the News9x subscribe करें। साथ ही साथ बेल आइकन जरूर बजाएं ताकि हमारी हर अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और हाँ, अब हम इंस्टाग्राम पर आ चुके हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। शुक्रिया।